नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with abhi में। आज से आप सभी के लिए jharkhand gk से संबंधित एक सवाल, अभी तो मैंने एक सवाल लिए हैं लेकिन धीरे धीरे नंबर ऑफ क्वेश्चन मैं कोशिश करूंगा पांच लेने की, ठीक है। जितने प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और सेल्फ मेड क्वेश्चन, जैसे कि आज की क्वेश्चन खुद से मैंने बनाया है। खुद से बनाने का अर्थ यह है कि आपको किताबों में या फिर प्रैक्टिस सेट में नहीं देखने को मिलेगी। जैसे कि अभी मैं स्टार्ट किया हूं जनजाति को, तो जनजाति में मैंने दो कंपैरिजन करवा दिया, उरांव जनजाति को, संथाल जनजाति को। चीज़ें आप ताकि रिकॉल कर पाएँ, जब भी सोते टाइम बैठ वीडियो देख रहे हो, बैठते टाइम वीडियो देख रहे हो, किसी भी टाइम, ताकि आपके जो माइंड में ना उरांव जनजाति की सारी विशेषताएं, धार्मिक विशेषताएं, सामाजिक विशेषताएं, आर्थिक विशेषताएं, सब कुछ आप रिकॉल कर पाएँ, उस तरह से मैंने क्वेश्चंस अरेंज किया है। अभी तक <clears throat> मैंने स्टैटिक पार्ट करवाना स्टार्ट किया था सचिवालय सहायक के लिए, तो जो नए स्टूडेंट हैं जिनको काफ़ी डर है पेपर थ्री को लेकर के, एक बार हमारे इस कोर्स को ज्वाइन करिए फ्री ऑफ कॉस्ट। यूट्यूब पर हमने 50% सिलेबस स्टैटिक पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं, थर्टीन डेज तक क्लासेस कंप्लीट हो रखी है। अब हमने जैसे कहा था कि आपका सपोर्ट मिलता तो jharkhand gk की भी हम लोग बहुत ही धुआंधार कंसेप्चुअल वे में चीज़ों को समझते हुए ख़त्म करेंगे क्रैश कोर्स में, वो भी अब हम दो से तीन दिन के अंदर चीज़ें स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप सभी आएँ, एक बार ज़रूर से देखें इस चैनल पे जा करके, ठीक है। तो आज का पहला सवाल जो है, निम्न में से मांझी शब्द किसके लिए प्रयोग होता है, आपसे पूछा गया है सवाल क्या। देखिए इस तरह के सवाल आपको एग्जाम में अच्छे अगर बात कर ले तो पीसीएस जेपीएससी में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पूछा गया शब्द, अ, सवाल क्या कि जो मांझी शब्द प्रयोग होता है ना, वो किसके लिए प्रयोग होता है। ऑप्शन है आपके, ऑप्शन नंबर ए में कहा गया संथाल जनजाति के ग्राम प्रधान के लिए, ऑप्शन बी में बोला गया है उरांव जनजाति के ग्राम प्रधान के सहायक के लिए, या इनमें ऑप्शन सी जो है ये दोनों ऑप्शन सही है, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखिए मांझी शब्द किसके लिए प्रयोग होता है, आप थोड़ा सा रिकॉल करें, आपने जहां से भी चीज़ें पढ़ी है तो आपको पता होना चाहिए संथाल जनजाति के जो ग्राम प्रधान होते हैं, ठीक है, उनके लिए भी हम मांझी शब्द का ही प्रयोग करते हैं। और जो उरांव जनजाति होते हैं उनके जो ग्राम प्रधान के जो सहायक होते हैं, याद रखिएगा ये बात, उनके ग्राम प्रधान नहीं, उनके ग्राम प्रधान के जो सहायक होते हैं उनके लिए हम मांझी शब्द का प्रयोग करते हैं। तो इस सवाल का सही उत्तर होगा बोथ ए एंड बी। इसी प्रकार हम अगले दिन दूसरे सवाल के साथ मिलते हैं और धीरे-धीरे नंबर ऑफ क्वेश्चन भी इंक्रीज करते चले जाएंगे। और ये सीरीज के बारे में आपका क्या सुझाव है, क्या सजेशन है नंबर ऑफ क्वेश्चन के बारे में और jharkhand gk, GK, GS के संबंध में, तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।